छापेमारी करने गई पूर्वसराय थाना की पुलिस पर किया हमला। अपर थानाध्यक्ष अन्य पुलिसकर्मी पर किया इससे किया पथराव। दरअसल मामला है कि बीती रात पूर्वसराय थाना क्षेत्र के गौशाला स्थित डीएवी स्कूल में कुछ अज्ञात चोरों ने स्कूल में रखे प्लास्टिक का गमला, प्लास्टिक पाइप और एस बड़ी ई का कंप्रेसर आदि की चोरी कर ली गई थी। वहीं शनिवार की सुबह जब स्कूल खुला था तो स्कूल के प्राचार्य देखा कि स्कूल में कुछ सामानों को चोरी हो गई, जिसके के बाद स्कूल के प्राचार्य ने स्थानीय थाना पूर्वसराय थाना को सूचना दिया और अज्ञात चोरों के खिलाफ थाने में आवेदन दिया। मामले की जानकारी मिलने के बाद पुलिस ने त्वरित कार्यवाही करते हुए स्कूल पहुँची। स्कूल में लगे सीसीटीवी कैमरे की जाँच की जहां चोरी करते हुए अज्ञात चोरों का करतूत कैमरे में कैद थी, जिसके बाद अपर थानाध्यक्ष संजय आर्यमान पुलिस बल के साथ बसंती तालाब के मुसहरी पहुंचकर छापेमारी शुरू कर जन्हा पुलिस ने चार विधि विरुद्ध बालक को अभिरक्षा में लेकर थाना ले आई, जिसके बाद बस्ती तालाब मुसहरी के लोग पुलिस के खिलाफ गुस्सा हो गए और पूर्वसराय तीन बटिया के पास सड़क जाम कर टायर जलाकर प्रदर्शन करना शुरू कर दिया। वहीं मामले की जानकारी मिलने के बाद अपर थानाध्यक्ष सहित कई पुलिसकर्मी मौके वारदात पर पहुँचे, जहां गुस्साए लोगों ने पुलिस को देखकर पथराव कर दिया। इस पथराव में पूर्वसराय अपर थानाध्यक्ष संजय आर्यमान सहित अन्य पुलिस घायल हो गए। वहीं अपर थानाध्यक्ष के सर पर लगे ईंट के कारण उनका सर फूट गया। वहीं मामला बिगड़ता देख कई थाना की पुलिस मौके वारदात पर पहुँची और काफी मशक्कत के बाद मामला को शांत कराकर सड़क जाम को हटाया। वहीं सदर एसडीपीओ राजेश कुमार ने बताया कि पूर्वसराय अपर थानाध्यक्ष को आवेदन मिला कि एक स्कूल में चोरी हुई। इसी मामले को लेकर जाँच के बाद पुलिस ने बसंती तालाब मुसहरी में छापेमारी कर चार विधि विरुद्ध किशोर को अभिरक्षा में लेकर थाना पूछताछ के लाए, जिसके बाद लोग गुस्सा हो गए और सड़क जाम कर दिया, जिसके बाद जाम हटाने गई पुलिस पर पथराव कर दिया। इस घटना में अपर थानाध्यक्ष सहित अन्य पुलिसकर्मी घायल हो गए। उन्होंने कहा कि पुलिस पर पथराव के करने के मामले में एक प्राथमिकी दर्ज कर ली गई है और इस घटना में संलिप्त लोगों को चिन्हित किया जा रहा है, जल्द ही सबकी गिरफ्तारी की जाएगी।
के के तरफ से एक पूरब सराय थाना को आवेदन प्राप्त हुआ। उस आवेदन में यह उल्लेखित था कि उनके स्कूल में कल शाम में चोरी की घटना हुई है। आवेदन प्राप्त होने के उपरांत पूरब सराय अपर थानाध्यक्ष के द्वारा अनुसंधान शुरू किया गया। अनुसंधान के क्रम में तकनीकी अनुसंधान की गई। सीसीटीवी फुटेज में चार लड़के को चिन्हित किया गया। उन चार लड़कों को पकड़ा गया। पकड़ने के निरुद्ध किया गया। निरुद्ध करने के बाद उनसे पूछताछ की गई तो उन्होंने स्वीकार किया कि जो अमुक सामान है जैसे कि गमला, पाइप और एसी के कंप्रेसर, वह बसंती तालाब में है। पुलिस दल ने छापेमारी टीम बनाते हुए वहाँ पे छापेमारी की, परंतु वहाँ के जो लोग थे उन लोगों ने पुलिस पर पथराव किया। इस संदर्भ में एक सेपरेट एफआईआर दर्ज कर दी गई है और अनुसंधान करके व्यक्तियों को चिन्हित करके उनके विरुद्ध अग्रिम और विधि सम्मत कार्रवाई की।
कोई घायल।
हाँ, हल्की सी चोट आई है पुलिसकर्मी को। इस संदर्भ में उनके जख्म प्रतिवेदन हम लोग बनाने के लिए बोले।